Friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं akash pandey और आप देख रहे हैं unique civil यानी मेक योरसेल्फ यूनिक। दोस्तों आप सबकी क्वेरीज थी कि सर Revit structure में किस किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो देखो यार, Revit structure जो है इसको आपको अगर इंटरव्यू में जा रहे हो इसके तो कुछ बैकग्राउंड की चीजें तैयार करना पड़ेगा। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अभी हम लोग Revit structure सीख रहे हैं, तो इसके बैकग्राउंड में क्या क्या चीजें हमें पढ़ना चाहिए वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसके बैकग्राउंड में सबसे पहले आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए बीबीएस का, बार बेंडिंग शेड्यूल का, क्योंकि कल मैंने शेड्यूलिंग पढ़ाई थी आपको Revit structure में। आप अगर वीडियो नहीं देखो तो जाके फटाफट देख लो, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा और या तो चैनल पे भी मिल जाएगा। तो आपको अगर बीबीएस क्लियर है ना तो फिर आपको ना अगर शेड्यूलिंग करोगे तो क्लियर रहेगा, अच्छा ये प्रॉब्लम, अच्छा ये ऐसे हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा। शेड्यूलिंग के साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए स्टैंडर्ड बीम्स और कॉलम्स के साइजेस। बीम्स और कॉलम्स के साइजेस ज़्यादा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। बीम्स और या कॉलम पर सबसे पहले कॉलम की अगर बात करूँ तो कॉलम जो होता है 9 बाई 9 से स्टार्ट होता है, मतलब 9 इंचेस बाई 9 इंचेस अगर सबसे छोटी बिल्डिंग है। ये थंब रूल होते हैं, इसको थंब रूल बोलते हैं, मतलब फिक्स पैरामीटर्स कुछ है। 9 बाई 12, 9 बाई 18। अब इसके बाद अगर आपको इसमें कॉलम, ये G+3 G+5 तक के लिए एप्लीकेबल है। इसके बाद आप 12 बाई 12, 12 बाई 18, 12 बाई 24, इस तरीके की सीरीज में हम लोग कॉलम्स लेके जाते हैं। और जिस तरीके से कॉलम ले जाएंगे उसी के अकॉर्डिंग आपको बीम की डेप्थ हमेशा जितना लॉन्गर स्पैन है उतना ज़्यादा बीम की डेप्थ बढ़ती चली जाएगी, उसके हिसाब से बीम देखना पड़ेगा। ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है Revit structure के इंटरव्यू में। Revit structure के इंटरव्यू में ये भी पूछा जाएगा कि आपको कवर किस तरीके से सेट करना है रेविट में। मैंने बताया हुआ है तो आपको पता चल गया होगा अभी कवर कैसे सेट करना है। उसके साथ रेनफोर्समेंट किस तरीके से प्रोवाइड करना है वो भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि रेनफोर्समेंट कैसे डालना है इसके अंदर। अब क्रैंक बार कैसे डालना है, क्रैंक बार के बारे में भी बताया जाएगा। उसके बाद अभी मैं स्लैब के बारे में मैंने नहीं बताया, स्लैब का रेनफोर्समेंट, और जो स्लैब का वीडियो है वो आज ही आएगा, बट अभी थोड़ा सा टाइम है क्योंकि मुझे टाइम नहीं लग पाया है, मैं ऑफिस से आने के बाद करूंगा। तो नियर अबाउट 9 o'clock या 10 o'clock तक आपको मिलेगा। तो उसमें आप देखिएगा स्लैब पे रेनफोर्समेंट किस तरीके से डालते हैं, क्रैंक कैसे डालते हैं, वो सारी चीज़ें। उसके साथ साथ आपको इसमें क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं कि कॉल आउट कमांड का क्या यूज है, कॉल आउट कमांड। और कॉल आउट के साथ ही साथ आपसे कॉल आउट क्या करता है, किसी कोई भी बड़ी सी बिल्डिंग है उसमें से कोई एक सेपरेट रूम को आपको देखना है तो उसको कॉल आउट कर दीजिए। व्यू पे जाइएगा, व्यू पे जाइए कॉल आउट कमांड आपको मिल जाएगा। कई लोगों के क्वेश्चन थे कि सर हमें रिबार शेप्स नहीं मिलते, तो रिबार शेप्स इसलिए नहीं मिल रहे हैं आपको क्योंकि आपने स्ट्रक्चर टेम्पलेट्स नहीं ओपन किया होगा। स्ट्रक्चर टेम्पलेट ओपन करो तो जरूर मिलेंगे। अगर फिर भी नहीं मिल रहा है तो हमें टेलीग्राम पे उसका स्क्रीनशॉट भेजना, मैं डेफिनेटली आपको आंसर करूंगा सर्च करके, क्योंकि सबके लैपटॉप में कुछ ना कुछ अलग सेटिंग्स गलत हो गई होगी, उसकी वजह से नहीं आ रहा होगा, तो देखना पड़ेगा कि क्या नहीं आ रहा है। तो आप टेलीग्राम पे स्क्रीनशॉट दे दीजिए कि सर ऐसे क्लिक कर रहा हूँ नहीं हो रहा है, मैं डेफिनेटली समझ जाऊंगा, मैं आपको उसको आंसर भी कर दूंगा।
वैसे प्रोजेक्ट ब्राउजर और या तो प्रॉपर्टी बॉक्स, इसके लिए आपको सिर्फ राइट क्लिक करना है, वहाँ पे नीचे आपको प्रोजेक्ट ब्राउजर प्रॉपर्टी बॉक्स मिल जाएगा, या तो प्रॉपर्टी बॉक्स की शॉर्टकट की होती है PP, आप उसको भी क्लिक कर दीजिएगा। How to create shortcut keys, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्ले रोल करता है स्ट्रक्चर के या Revit structure में, क्योंकि शॉर्टकट कीज से जल्दी जल्दी आप चीज़ों को उठा पाते हो, मतलब चेक कर पाते हो। इसके साथ what is the use of view range. अब आप बोलोगे सर ये क्या होता है? व्यू रेंज जो होता है ये आपको यूज में आता है, जैसे कि आप देखते हो कि सेकंड फ्लोर से देख रहे हो, नीचे का कुछ भी दिख नहीं रहा है, उसमें बिल्डिंग का कुछ भी दिख नहीं रहा है। वो क्यों नहीं दिख रहा है? क्योंकि उसका जो व्यू रेंज सेट हुआ है वो केवल लेवल 1 तक सेट था। तो व्यू रेंज के लिए VR कर दीजिएगा, या प्रॉपर्टी बॉक्स में जाके व्यू रेंज का ऑप्शन है उसको क्लिक करके वहां पे डेप्थ पढ़िएगा, बॉटम टॉप पूरा वहां पे डिटेल में दिया उसको देख लीजिएगा। What is the use of visual graphics, ये आपसे पूछा जाता है। तो विजुअल ग्राफिक्स के अंदर जो हम लोग चेक करते हैं उसमें हम लोग अलाउ करते हैं कि कौन कौन से मेंबर हमारे स्ट्रक्चर में दिखे, मतलब हमारा जो भी स्ट्रक्चर है उसमें कौन कौन सा मेंबर्स दिखे, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं विजुअल ग्राफिक्स, जिसके लिए VG इसकी शॉर्टकट की है, उस पर क्लिक करते हैं। जैसे कि डोर नहीं दिख रहा है उस पर क्लिक कर दो दिखने लगेगा, लेवल नहीं दिख रहा है उस पर क्लिक कर दो आपको लेवल मिलने लगेगा। वो सारी इन्फॉर्मेशन उसके अंदर जो आप क्लोज करके रखोगे मिल जाएगा उसके अंदर प्रॉपर। तो इससे भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, तो आप इसकी भी प्रैक्टिस करके रखिए शॉर्टकट कीज और कैसे यूज करना है ये भी। इसके साथ ही साथ आपको इसमें आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि अगर आप कोई लाइक लैपिंग कर रहे हो तो लैपिंग किस जगह पे रखोगे, मतलब चाहे कॉलम हो चाहे बीम हो। तो जैसे कि अगर मैं कॉलम की बात करूँ तो कॉलम में जो लैपिंग रखते हैं वो हमेशा रखते हैं नीचे से L/4 के ऊपर और ऊपर से L/4 के नीचे, मतलब मिडिल में रखना होता है। बट वो भी ऐसे कि एक तरफ अगर इधर हमने लैपिंग रखा रखी है तो दूसरी तरफ वाले बाद में एकदम सामने नहीं होना चाहिए, ऊपर नीचे ऐसे करके होना चाहिए। इसके साथ अगर मैं बीम की बात करूं तो बीम जो होता है, बीम में जो हम लोग लैपिंग लगाते हैं वो कॉर्नर्स पे लगाते हैं, L/3 और L/3 में लगाते हैं। तो इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि ये भी उसी का एक पार्ट होता है। इसके अलावा शेड्यूलिंग, शेड्यूल के लिए मैंने Revit estimation part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 बनाया हुआ है, प्लीज इसको पढ़ लेना। रेविट एस्टिमेशन से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कहीं पे भी जाओगे। कई लोगों ने मुझे बोला सर हर एक तरह के फुटिंग्स का हमें रेनफोर्समेंट डाल के दिखाइएगा, डेफिनेटली दिखाऊंगा, don't worry, और एक एक करके आएगा। वैसे आपको रेनफोर्समेंट फुटिंग में डालना भी बहुत ज़रूरी है और आपको अच्छे से आना चाहिए कि फुटिंग में रेनफोर्समेंट किस तरीके से डालते हैं सेप कोड के अकॉर्डिंग, क्योंकि आप अगर एक कंपनी में जाएंगे तो वहाँ पे आपको सेप कोड मिलेगा, उस सेप के अकॉर्डिंग ही वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कभी कभी आपको एक प्रॉब्लम आती होगी कि आप आर्किटेक्चर का फाइल स्ट्रक्चर टेम्पलेट में ओपन किए हैं, आर्किटेक्चर का फाइल स्ट्रक्चर टेम्पलेट में ओपन मतलब लिंक किए हैं, रेविट लिंक पता है ना आपको, इंसर्ट बटन पे जाना है, वहां पर रेविट लिंक करके ऑप्शन रहता है, वहां से आप स्ट्रक्चर टेम्पलेट में आर्किटेक्चर मॉडल को लिंक कर सकते हैं, लिंक करके ही सारा काम किया जाता है।
बट प्रॉब्लम ये होती है कि लिंक करते हुए आप देखते होंगे कि आपके 2D या 3D में आपको वो मॉडल ही नहीं दिख रहा है, आपको मॉडल वो दिख ही नहीं रहा है, मतलब दिख भी रहा है तो उसका सिर्फ वॉल दिख रहा है, डोर विंडो नहीं दिख रहे हैं, डोर दिख रहा है तो वॉल नहीं दिख रहा है, इस तरीके की प्रॉब्लम्स हो जाती है। तो उसके लिए उसकी डिसिप्लिन सेट करनी पड़ती है, जो कि प्रॉपर्टी बॉक्स में ही आपको डिसिप्लिन्स मिलेगी। वहाँ पे क्लिक करिएगा, वहाँ पे आर्किटेक्चर रहेगा, तो अगर आपने स्ट्रक्चर टेम्पलेट खोला है तो आप स्ट्रक्चर कर दीजिएगा, अपने आप ओपन हो जाएगा। अगर उससे भी नहीं होता उसी में एक ऑप्शन डिसिप्लिन में ही एक ऑप्शन रहेगा जिसका नाम रहेगा कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन पे क्लिक कर देंगे तो चाहे MEP की फाइल हो, चाहे स्ट्रक्चर की हो, चाहे आर्किटेक्चर की हो, सारी फाइलें अपने आप खुल जाएंगी। और ये इंटरव्यू में पूछा जाता है किस तरीके से इसको करेंगे। इसके अलावा केस वर्क से क्वेश्चन बनते हैं, मतलब पैरामेट्रिक फैमिली और non parametric family. Parametric family में प्रॉपर हम रेफरेंस लाइंस दे देते हैं, उसके अकॉर्डिंग उसको सेट करते हैं इक्विलिब्रियम में, और उसके साथ हम उस पर अपने किसी भी लाइक फैमिलीज को तैयार करते हैं। उससे क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। उसका फाइल फॉर्मेट क्या होता है ये भी पूछा जाता है। तो उसका फाइल फॉर्मेट होता है .rfa। और रेविट फैमिली टेम्पलेट का क्या फाइल फॉर्मेट होता है, .rft। Revit family का .rfa और रेविट फैमिली टेम्पलेट का .rft। इसको याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। और इसके साथ ही साथ एक क्वेश्चन इससे पूछा जाता है आपका रेविट सॉफ्टवेयर के क्या क्या फाइल फॉर्मेट होता है, .rvt, .rvt, इसको याद रखिएगा। और एक क्वेश्चन जो कॉमन है कि आप जब इंसर्ट पे जाते हो वहाँ पर लिखा रहता है लिंक कैड और एक लिखा रहता है इंपोर्ट कैड, दोनों में डिफरेंस क्या है? Difference between link CAD and difference link CAD and import CAD. तो लिंक कैड में क्या होता है, लिंक कैड में आपको सबसे अच्छी चीज़ होती है कि अगर आपने किसी फाइल को, ऑटोकैड की फाइल को लिंक किया है तो आप इधर तो इंपोर्ट कर लिया, बट इन फ्यूचर अगर आपने सोचा कि मैं उस वाली ऑटोकैड फाइल में जाके कुछ चेंजिंग्स करूं, तो वहां पे जब कोई चेंजिंग करोगे आप तो यहाँ पे ऑटोमेटिक वो चीजें चेंज हो जाएंगी, क्योंकि ये दोनों क्या है, लिंक है। बट अगर इंपोर्ट कैड की मैं बात करूँ तो इंपोर्ट कैड में प्रॉब्लम क्या आती है कि इंपोर्ट कैड में अगर आपने ऑटोकैड की फाइल इंपोर्ट कर ली, अब कोई आपने बाद में कोई चेंजिंग करना चाहा तो वो चेंज नहीं होगा। तो ये डिफरेंस होता है इंपोर्ट कैड और लिंक कैड में। इस तरीके के revit structure में इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये था Revit structure interview questions part 1। अगर आपको पार्ट 2 चाहिए तो नीचे सब लोग लिखना पार्ट 2 और लाइक करना, तो जरूर मैं उसको भी आगे कोशिश करूंगा चलो पार्ट 2 भी डिस्कस करते हैं, क्योंकि एक वीडियो में पूरा नहीं डिस्कस हो सकता है। Thank you so much for watching this video, hope you like this. जय हिंद, जय भारत, और वेट करना नेक्स्ट वीडियो का, और ज्यादा से ज्यादा लाइक करो यार, शेयर करो ढेर।